Hello everyone, welcome to study thirty three. MP G K G S series हमारी कंटिन्यू चल रही है, जिसमें हम देख रहे हैं मध्य प्रदेश की नदियाँ। मध्य प्रदेश की नदियाँ इसके प्रीवियस लेक्चर में भी हमने डिस्कस किया था और उसमें हमने नर्मदा नदी के बारे में पढ़ा था। इसी सीरीज़ में हम आपसे अब नेक्स्ट जो नदियाँ हैं मध्य प्रदेश की, उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो मध्य प्रदेश की नदियाँ, ये स्टार्ट करने से पहले यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो और आ, तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो मध्य प्रदेश की नदियाँ। इसमें आज के लेक्चर में हम आपसे डिस्कस करेंगे चंबल नदी, सोन नदी और ताप्ती नदी के बारे में। तो इन तीनों नदियाँ बहुत ही महत्वपूर्ण नदियाँ हैं और इनमें से बहुत से क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो स्टार्ट करते हैं सबसे इम्पोर्टेंट नर्मदा नदी और उसके बाद इम्पोर्टेंट नदी आ जाती है वो है चंबल नदी। तो देखते हैं चंबल नदी। तो इसके पहले हम इन्हें मैप से देख लेते हैं इनकी पोजीशन क्या होती है। चंबल नदी, चंबल नदी जैसे ये आप एमपी का मैप देख रहे हैं, एमपी के मैप में चंबल नदी की पोजीशन देखेंगे। ये एमपी के मैप में ये आपका पूरा ये इंदौर है, ये आपका इंदौर है। इंदौर में यहाँ पर है जाना पाव की पहाड़ी, यहाँ पर है जाना पाव की पहाड़ी। महू के निकट, इंदौर में महू के निकट जानापाव पहाड़ी से ये चंबल नदी निकलती है और यह है उज्जैन, रायसेन, मंदसौर, नीमच में प्रवाहित होते हुए ये राजस्थान में प्रवेश कर जाती है और राजस्थान में प्रवेश करने के बाद फिर अगेन ये एमपी में एंटर करती है, चंबल एरिया में, यहाँ पर श्योपुर में एंटर करती है और यहाँ पर श्योपुर में एंटर करने के बाद फिर ये मुरैना में, और यहाँ पर बहुत अधिक इसका अपवाह क्षेत्र है, मुरैना में एंटर करती है और फिर मुरैना के बाद यह एम भिंड में एंटर करेगी और भिंड के बाद ये यूपी में चली जाती है और यूपी में इटावा के पास, यूपी में एक स्थान है इटावा, वहाँ पर जाकर ये यमुना नदी में मिल जाती है। तो ये हमारी चंबल नदी का प्रवाह क्षेत्र। चंबल नदी इसकी जो लंबाई है ये नौ सौ पैंसठ किलोमीटर है।
तो चंबल नदी के बारे में हमने ये देखा। इसके बाद ये चंबल नदी है, ये अब मुरैना ज़िले में बहुत ज़्यादा अवनालिका अपरदन देखने को मिलता है। तो सब क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं, अवनालिका अपरदन सबसे ज़्यादा किस नगर में देखने को मिलते हैं या किस नदी के द्वारा देखने को मिलते हैं? तो चंबल नदी के द्वारा सबसे अधिक अवनालिका अपरदन देखने को मिलता है। और वो किस नगर में सबसे ज़्यादा अवनालिका अपरदन देखने को मिलता है? तो वो मुरैना जिला में। जो तो हमने ये देखा और इसके बारे में हम फैक्ट्स देख लेते हैं चंबल नदी के बारे में। चंबल नदी का उद्गम इंदौर ज़िले में महू के समीप जानापाव पहाड़ी से है और यह नदी इटावा के पास यमुना में मिल जाती है। मध्य प्रदेश की सबसे लंबी नदी तो वह नर्मदा नदी है। उसका जो प्रवाह वो एक हज़ार सतहत्तर किलोमीटर, एक हज़ार सतहत्तर किलोमीटर नर्मदा नदी का प्रवाह क्षेत्र, नर्मदा नदी लंबी है एमपी में। और यह मध्य चंबल नदी मध्य प्रदेश की दूसरी सबसे बड़ी नदी है और इसकी लंबाई है नौ सौ पैंसठ किलोमीटर। इसके बाद इसके अन्य नाम भी कई बार पूछे गए हैं। चंबल नदी के अन्य नाम क्या है तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अन्य नाम धर्मावती, चर्मावती, कुछ नाम से भी आए तो ये चंबल नदी ही कहलाती है। तो हम देख लेते हैं। और कोटा में यहाँ पर ये भैंस, कोटा में ये चंबल नदी जो राजस्थान में प्रवेश करती है तो यहाँ कोटा में भैंसरोडगढ़ के पास, कोटा में भैंसरोडगढ़ के पास यहाँ पर एक चूलिया जलप्रपात बहुत इंपॉर्टेंट है। चूलिया जलप्रपात किस नदी के द्वारा निर्मित है? तो वह चंबल नदी के द्वारा और कोटा में भैंसरोडगढ़ में है ये चूलिया जलप्रपात। और इसकी सहायक नदियों के बारे में देख लेते हैं। सिंध, पार्वती, काली सिंध और क्षिप्रा नदी इसकी सहायक नदियाँ। इन सहायक नदियों को देख लेते हैं चंबल नदी से कहाँ पर मिलती हैं। तो सबसे पहले क्षिप्रा नदी, क्षिप्रा नदी जो कि इंदौर के काकड़, ये क्षिप्रा नदी के बारे में देख लेते हैं। क्षिप्रा नदी, क्षिप्रा नदी जो इंदौर में इंदौर में एक उज्जैनी गांव है, इंदौर में उज्जैनी गांव से काकड़ी बड़ी पहाड़ी से निकलती है और यह जाके मंदसौर में यह बहती हुई इंदौर, उज्जैन, उज्जैन रतलाम में बहती हुई ये जाती है मंदसौर में और मंदसौर में जाके ये मिल जाती है चंबल नदी से। फिर दूसरी आ जाती है काली सिंध नदी। काली सिंध नदी ये आपके शिप्रा नदी, ये काली सिंध नदी, काली सिंध नदी देवास के बागरी गांव से, ये देवास है, देवास के बागरी गांव से निकलती है और ये शाहजहाँपुर आगर मालवा होते हुए राजस्थान प्रवेश करती है और कोटा में जाकर यह चंबल से मिल जाती है। इसके बाद आ जाती है पार्वती नदी। पार्वती नदी ये सीहोर से निकलती है और सीहोर से जाती हुई ये शाहजहाँपुर, सीहोर, कुछ बॉर्डर शाहजहाँपुर की भी नहीं लगती है, रायसेन, गुना होते हुए यह राजस्थान में एंटर करती है और कोटा में भी यह भी जाकर चंबल नदी से मिल जाती है। फिर नेक्स्ट नदी है सिंध नदी। सिंध नदी ये विदिशा से निकलती है, विदिशा की सिरोंज तहसील से निकलती है, विदिशा की सिरोंज तहसील से निकलती है और एक गुना होते हुए, एक गुना को बोलते हैं, ये दो पार्ट में डिवाइड करती है। सिंध नदी गुना को दो बराबर भागों में विभाजित करती है। शाहजहाँपुर सॉरी शिवपुरी, ग्वालियर और भिंड होते हुए ये इटावा के निकट ही यमुना, इटावा के निकट ये यमुना में मिल, इटावा के पास भी ये चंबल नदी में मिल जाती है। तो ये हमने देखा कौन कौन सी नदियाँ थी, शिप्रा, काली सिंध, पार्वती और सिंध नदी। ये सहायक नदियाँ ये हमने देखी, सिंध, पार्वती, काली सिंध और शिप्रा नदियाँ। अब इसके बाद बहुत इम्पॉर्टेंट है चंबल नदी के किनारे कौन कौन से नगर बसे हुए हैं, या मुरैना किस नदी के तट पर है, भिंड किस नदी के तट पर है, या नीमच, मंदसौर, श्योपुर, महू, रतलाम ये किस नदी के तट पर है। ये कई बार क्वेश्चन पूछे गए हैं। पर्टिकुलर कोई भी शहर नगर को ले लेंगे, यह किस नदी के तट पर है और चार पांच नदियों के नाम लिए रहेंगे तो आपको बताना होता है। तो महू, रतलाम, ये आपके भिंड, मुरैना और श्योपुर, ये तो चंबल के एरिया, ये तो आपको पता है। नीमच, मंदसौर, मंदसौर आपको पता है नीमच से होकर जाती है और मंदसौर भी आपको पता है यहाँ पर शिप्रा नदी आकर मिलती है, है ना। महू ये इंदौर में है, रतलाम ये भी आपको पता है। तो ये सारे नगर हैं जो चंबल नदी के तट पर है। चंबल नदी पर बने बांध, चंबल नदी पर कौन-कौन से बांध बने हुए हैं, तो चंबल नदी पर बने हुए बांधों को आप गरज से याद रख सकते हो। गरज, गरज, गरज से याद रख सकते हो चंबल नदी पर बने हुए बांधों को। ये बहुत फेमस है। चंबल नदी पर कौन-कौन से बांध बने हुए हैं तो आप गरज से याद रख सकते हो। ग से होता है गांधी सागर बांध, गा से गांधी सागर बांध। जो गांधी सागर बांध है ये मंदसौर में बना हुआ है। गांधी सागर बांध ये मंदसौर में है, यहाँ पर मंदसौर में। फिर रा से राणा प्रताप सागर, ये चित्तौड़गढ़ के पास है राजस्थान में। और जाइए जवाहर सागर बांध, गरज।
ग, र और ज, गरज। तो ये आपको एक यहाँ पर कोटा में, राजस्थान में और राणा प्रताप सागर और जवाहर सागर बांध बने हुए हैं। ये देख सकते हैं आप, चित्तौड़गढ़ में राणा प्रताप सागर बांध, जवाहर सागर बांध, कोटा राजस्थान में। तो ये हमने देखा कौन से कौन सी सहायक नदियाँ हैं, कौन कौन से नगर बसे हुए हैं, कौन कौन से बांध बने हुए हैं। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, ये हमारी हो गई चंबल नदी। चंबल नदी के बारे में हमने सारे फैक्ट्स देखे कि चंबल नदी का उद्गम कहाँ से होता है। चंबल नदी इटावा के पास यमुना में मिल जाती है और ये सबसे दूसरी बड़ी नदी है। इसकी लंबाई क्या होती है और ये कौन सा जलप्रपात बनाती है, चूलिया जलप्रपात बनाती है। इसकी सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं और इस चंबल नदी के किनारे बसे कौन कौन से शहर हैं। चंबल नदी पर कौन कौन से बांध बने हुए हैं, वेरी इंपॉर्टेंट, ये बहुत सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछा गया है। गांधी सागर बांध किस नदी पर बना हुआ है या जवाहर सागर बांध किस नदी पर बना हुआ है। तो ये हमने सारा देखा चंबल नदी के बारे में। चंबल नदी के बारे में आपसे कोई भी क्वेश्चन अब छूटेगा नहीं और कोई भी क्वेश्चन आएगा इस इन फैक्ट्स जो मैंने बताया आपको, इससे ज़्यादा कोई भी क्वेश्चन नहीं बनेगा। और बाकी आप मैप की स्टडी करिए, मैप में आप देखकर और बहुत से कॉन्सेप्ट आप लगा सकते हैं। फिर इसके बाद नेक्स्ट हमारी नदी आ जाती है ताप्ती नदी। आपने नर्मदा नदी के बारे में हमने आपको सारे फैक्ट्स इसके प्रीवियस वीडियो में बताए। आपने यदि वो वीडियो ना देखा हो तो आप हमारे study33 चैनल में जाकर प्लेलिस्ट में सब्सक्राइब कीजिए और फिर प्लेलिस्ट में जाकर आप एम पी जी के जी एस सीरीज़ में नर्मदा नदी के बारे में आप देख सकते हैं या सर्च कर सकते हैं। तो आप नर्मदा नदी का उससे आप लेक्चर देखिए। उसके बाद नेक्स्ट आइए हमारे चंबल नदी की ने हमने बताया आपको। इसके बाद हम आप नेक्स्ट आ जाते हैं ताप्ती नदी के बारे में हम देखते हैं। ताप्ती नदी का उद्गम बैतूल के मुल्ताई नामक स्थान से होता है। बैतूल, ये बैतूल है, बैतूल के मुल्ताई नामक स्थान से ताप्ती नदी का उद्गम होता है। यह नर्मदा नदी के समांतर बहती है और यह भी अप खंबात की खाड़ी में गिरेगी और ज्वालामुखी सॉरी ज्वारनदमुख का निर्माण करती है, एस्चुरी का निर्माण करती है। ये कौन कौन ये जो नर्मदा ताप्ती नदी है ये बैतूल के मुल्ताई नामक स्थान से फिर एक खंडवा से होते हुए बुरहानपुर में एंटर कर जाती है और ये महाराष्ट्र में प्रवाहित होते हुए फिर ये एंटर करती खंबात की खाड़ी में गिरती है। तो ये है ताप्ती नदी के बारे में। इसके बारे में कुछ फैक्ट्स हैं, देख लेते हैं। ताप्ती नदी बैतूल से मुल्ताई नामक पहाड़ी से निकलती है। बैतूल में कौन सी पहाड़ी? मुल्ताई नामक पहाड़ी से। यह गुजरात में कुछ इसकी जो लंबाई है, ये टोटल लंबाई है 724 किलोमीटर और यह जो 724 किलोमीटर इसकी टोटल लंबाई है और यह गुज मध्य प्रदेश में प्रवाहित होती है। मध्य प्रदेश में प्रवाहित होते हुए गुजरात में एंटर करती है, गुजरात में प्रवाहित होते हुए सूरत के निकट खंभात की खाड़ी में यह गिरती है। यहाँ थोड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक है, उसके लिए सॉरी। ये नर्मदा, ये ताप्ती नदी है, यहाँ पर ताप्ती नदी है, ताप्ती सॉरी यहाँ पर ताप्ती नदी होगा। ताप्ती नदी पर मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र की संयुक्त योजना चल रही है, अपर ताप्ती और लोअर ताप्ती योजना। और जब अपन परियोजनाओं के बारे में पढ़ेंगे तो इन परियोजनाओं के बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। अपर ताप्ती परियोजना क्या होती है, लोअर ताप्ती परियोजना क्या होती है। ये मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र की संयुक्त परियोजना बनाई गई है। यह नदी पश्चिम की ओर प्रवाहित होते हुए एस्चुरी का निर्माण करती है और इसकी सहायक नदियां हैं पूर्णा, शिवा और बोरी और इसके मुल्ताई नगर, बुरहानपुर इसके किनारे बसे हुए शहर है। तो ये हमने देखा ताप्ती नदी के बारे में। इसके बाद नेक्स्ट आ जाते हैं सोन नदी। सोन नदी के बारे में, सोन नदी का पहले प्रवाह क्षेत्र देख लेते हैं। सोन नदी कहाँ प्रवाहित होती है, तो मैप में आप देखेंगे सोन नदी ये अमरकंटक या अनूप अमरकंटक अनूपपुर है। यहाँ पर ये अनूपपुर के अमरकंटक पहाड़ी से सोन नदी निकलती है और ये अनूपपुर में प्रवाहित होते हुए फिर शहडोल में कुछ पार्ट इसका एंटर कर जाता है। फिर शहडोल के बाद ये उमरिया, सतना और रीवा होते हुए यह यूपी में एंटर कर जाती है और यूपी में एंटर करने के बाद ये एंटर कर जाती है बिहार में और बिहार में ये एंटर करने के बाद ये बिहार में गंगा नदी से जाकर मिल जाती है। तो यह सोन नदी है जो वो गंगा की सहायक नदी है, गंगा की सहायक नदी है। यह यमुना में नहीं मिलती है, यह बिहार में गंगा नदी से मिलती है। और सोन नदी की सोन नदी में जो सोन नदी है इसका प्रवाह क्षेत्र एमपी, एमपी, यूपी, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार तीनों जिलों में है। तो इसकी जो भी परियोजना होगी वो तीनों जिलों की संयुक्त परियोजना होगी। तो सोन नदी पर सागर में बाण सागर परियोजना चलाई जा रही है और यह जो बाण सागर परियोजना है यह एमपी, यूपी और बिहार की संयुक्त परियोजना है।
तो ये फैक्ट्स है सोन नदी के बारे में और देख लेते हैं। सोन नदी उद्गम अनूपपुर जिले के अमरकंटक पहाड़ी से होता है और यह बिहार में पटना में दानापुर नामक स्थान पर गंगा से मिल जाती है। इसकी लंबाई की बात करें तो 780 किलोमीटर इसकी लंबाई है और इसका प्रवाह क्षेत्र देखेंगे तो 17,900 वर्ग किलोमीटर इसका प्रवाह क्षेत्र है। सोन नदी पर बाण सागर परियोजना शहडोल जिले के देवलोन नामक स्थान पर है, जो एमपी, यूपी और बिहार की संयुक्त परियोजना है। तो ये सारे फैक्ट्स हमने देखे। इसके बाद सहायक नदियाँ, सोन नदी की सहायक नदियाँ कौन सी हैं? रिहंद, जोहिला, ये सोन नदी की सहायक नदियाँ हैं। तो आज के चैप्टर में हमने तीन नदियों के बारे में विस्तृत में चर्चा करी, चंबल नदी, सोन नदी और ताप्ती नदी के बारे में। तो I hope आप सभी को हमारा लेक्चर पसंद आया होगा और कोई भी डाउट नहीं होगा। यदि आपको इस वीडियो में इन नदियों के बारे में कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं और डिस्कस कर सकते हैं। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। और इसके बाद अब नेक्स्ट हम लास्ट में इन जो नदियों के बारे में, चंबल नदी, सोन नदी और ताप्ती नदी के बारे में प्रीवियस ईयर एग्ज़ाम में जो भी क्वेश्चन आए हुए हैं उनके बारे में डिस्कस करते हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं important facts. Important facts question direct ही जो बन के आए हुए हैं उन्हीं को मैंने लिया हुआ है, जो कि M P P S C, पटवारी, जेल प्रहरी और व्यापम के जो भी एग्ज़ाम होते हैं उन सभी के क्वेश्चंस को यहाँ पर देखा जा रहा है। कौन सी नदी स्वर्ण नदी के नाम से जानी जाती है? तो सोन नदी को स्वर्ण नदी के नाम से जाना जाता है। प्रदेश की कौन सी नदी सर्वाधिक अवनालिका अपरदन करती है? तो सर्वाधिक अवनालिका अपरदन देखने को मिलता है चंबल नदी के बारे में। इसके पहले अवनालिका अपरदन क्या होता है इसके बारे में जानने के लिए आप हमारे मध्य प्रदेश की मिट्टियों वाला चैप्टर है, जो मध्य प्रदेश की मिट्टियाँ, उसमें मैंने अवनालिका अपरदन, मृदा अपरदन को डिस्कस किया हुआ है। आप उस वीडियो में जाकर इसको समझ सकते हैं। फिर प्राचीन काल में कौन सी नदी को धर्मावती या चर्मावती के नाम से जाना जाता है? तो वह चंबल नदी को। कौन सी नदी मध्य प्रदेश और राजस्थान की सीमा निर्धारित करती है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मध्य प्रदेश कौन सी नदी, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो चंबल नदी है तो यहाँ पर मध्य प्रदेश की बॉर्डर हो जाती है और राजस्थान की बॉर्डर, ये आपके मध्य प्रदेश और राजस्थान की बॉर्डर हो जाती है। तो मध्य प्रदेश और राजस्थान की सीमा को कौन सी नदी निर्धारित करती है? तो वह है चंबल नदी।
फिर है भारत की प्रथम विद्युत परियोजना गांधी सागर बांध। प्रथम विद्युत परियोजना कौन सी थी? गांधी सागर बांध पर बनाई हुई थी। और वह किस नदी पर है? तो वह चंबल नदी पर मंदसौर में है। ताप्ती नदी का उद्गम स्थान क्या है? तो वह बैतूल जिले के मुल्ताई नामक स्थान से। तो देखिए सारे क्वेश्चंस बहुत इजी आते हैं और डायरेक्ट ही इन जो नदी वाले चैप्टर है उसे तो डायरेक्ट यदि आपने समझा हुआ है नदी को, उसका प्रवाह क्षेत्र आपको पता है, मैप से आपने फुल एनालिसिस करके पढ़ाई की हुई है, तो आप देख सकते हैं ये सारे फैक्ट्स बहुत ही ईजिली आपको आप लॉजिक लगा के आंसर दे सकते हैं। तो ये आज हमने लेक्चर में देखा चंबल नदी, सोन नदी और ताप्ती नदी के बारे में, इनके बारे में इम्पोर्टेंट फैक्ट्स और जो भी क्वेश्चन बनते हैं उसको देखा। तो यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.